आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आप बड़े आसानी से घर पर करेला कैसे उगा सकते हैं। करेला उगाने के लिए आपको चाहिए एक ग्रो बैग। ये ग्रो बैग होना चाहिए चौबीस इंटू चौबीस का। ये ग्रो बैग हमने घर पर ही बनाया है। अगर आप भी इस तरीके का ग्रो बैग बनाना चाहते हैं तो हमने डिस्क्रिप्शन में वीडियो दिया है, उस वीडियो को देखकर आप भी इस तरीके का ग्रो बैग बना सकते हैं। करेला उगाने के लिए हमें अच्छी मिट्टी तैयार करना होगी। उसके लिए हमें चाहिए पचास परसेंट मिट्टी, तीस या चालीस परसेंट गोबर की खाद और रेत, हल्दी पाउडर, राख, चूना, चाय की पत्ती और नीम के सूखे हुए पत्ते। इन सभी को हमें इस मिट्टी और खाद में अच्छी तरह से मिला लेना है। ये सभी चीज़ आपको आपके घर पर बड़े आसानी से मिल जाएगी। अब हमें इस मिट्टी को ग्रो बैग में भरना है। इतना बड़ा ग्रो बैग मिट्टी से भरना संभव नहीं है, इसलिए हमने इसमें किचन वेस्ट और सूखे हुए पत्ते डालकर इसे आधा भर लिया है और ऊपर से हमने ये मिट्टी बनाई थी उसे भर दिया है। अब आपको ऐसी जगह चुनना होगा जहाँ पर पूरे दिन की धूप आती हो। करेला के पौधे को पूरे दिन की धूप की ज़रूरत होती है, इसलिए आप उस जगह पर रखें जहाँ पर अच्छी धूप आती हो। और इसकी बेल फैलाने के लिए रस्सी का जाल बना दें ताकि उस पर इसकी बेल फैल सके। अब हमें इसमें दे देना है अच्छी तरीके से पानी ताकि मिट्टी में नीचे तक पानी पहुंच जाए। अच्छी तरह हमने पानी दे दिया है। अब हम इसमें लगाने वाले हैं ये बीज। अभी हम छः बीज लगाने वाले हैं और बाद में ये जब पौधे उग आएंगे तब हम इसमें बस अच्छे चार पौधे ही रखेंगे, बाकी पौधे को हटा देंगे। हमें छोटा सा गड्ढा कर कर इसमें बीज को लगा देना है। हमने इस प्रकार सभी बीज को लगा दिया है और इसे मिट्टी से अच्छे से कवर कर दिया है ताकि बीज बाहर ना दिखे। अब हमें इसमें एक बार और पानी दे देना है अच्छी तरीके से। इस तरह आप अपनी घर की छत पर बड़े आसानी से करेला उगा सकते हैं। आपको इस वीडियो से बहुत हेल्प मिलेगी कि किस प्रकार करेला उगाना है। आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी लाइक कर दें ताकि आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले।